जफर इस्लाम साहब, ये जो कॉन्फिडेंस है अतुल जी का या फिर जेडीयू का या बाकी विपक्षी दलों का, ये कॉन्फिडेंस आपके माथे पर शिकन लाने के लिए काफी है या नहीं? अब आप सोचेंगे कि नहीं सोचेंगे कि 2024 में आपकी कुछ मुश्किलें बढ़ सकती हैं, विपक्ष एक साथ आ सकता है?
वो देवसन भी पूछ लेना।
देखिए प्राची जी, 2019 के इलेक्शन से पहले सारे पॉलिटिकल पार्टी का, उनके लीडर्स का, उनके प्रवक्ताओं का आप भाषण सुन लीजिए। आपके टेलीविज़न चैनल पे भी आके कितने ज्ञान दे के गए कांग्रेस के प्रवक्ता और भी दीगर पॉलिटिकल पार्टीज के प्रवक्ता कि हम ऐसा करेंगे, हम वैसा करेंगे और हमें 100 के नीचे निपटा देंगे। देश की जनता तो सुनती रहती है। देश की जनता ने ऐसा करारा जवाब दिया कि हमें 350 के ऊपर भेज दिया एनडीए को और खुद भारतीय जनता पार्टी को 303। उसकी वजह देखिए क्या है, ये लोग नहीं समझ पाते, जमीन में नहीं हवा में उड़ रहे हैं। अब एक अपने अपनी ताकत नहीं तो नीतीश कुमार के कंधे पे घूम रहे हैं। हकीकत तो क्या है देखिए, आज आपने देखा जिसका जिक्र आप कर रहे थे कि विदेशी धरतियों पे भी किस तरह से मान सम्मान देश के प्रधानमंत्री जी का दिया जाता है।
हम्म।
सबसे दुनिया में पावरफुल अमेरिकन प्रेसिडेंट को माना जाता है इस धरती में। उसके प्रेसिडेंट ने कहा कि आपकी लोकप्रियता और आपकी जो प्रशंसक हैं हमारे देश में इस कदर हैं पूरी दुनिया में कि अपने आप में अनोखा मिसाल है, मुझे आपका ऑटोग्राफ लेना चाहिए। और ये भी बता देते हैं कि जो इनविटेशन हम आपके ऑनर में दे रहे थे व्हाइट हाउस में, उसके जितने इनविटेशन आज तक कभी ऐसा नहीं है कि इनविटेशन पूरा खत्म हो जाए और डिमांड बढ़ती जाए। जितने इनविटेशन थे उससे कई गुना ज़्यादा डिमांड है अभी और हम नहीं पूरा कर पा रहे। इससे समझ में आता है कि आपकी अप्रूवल रेटिंग और पॉपुलैरिटी कितनी है।
हम्म।
विदेशी धरती में है, देश की जनता तो आशीर्वाद देती है, तभी तो ताकतवर बने हैं, तभी तो उनकी लोकप्रियता बढ़ी है, तभी तो दुनिया में उन एक नाम बना, एक पहचान।
लेकिन कर्नाटक में वो आशीर्वाद आपको नहीं मिला ना, तभी तो विपक्ष को मौका मिल गया ये कहने का कि कर्नाटक हरा दिया तो अब देखिए 2024 में आपका क्या हाल करेंगे।
देखिए नहीं, हम नहीं प्राची जी, मैं मानता हूं अगर किसी एक स्टेट ने हमें नहीं दिया, आप तो कह भी सकते हैं कि भाई गुजरात में इनको तो एकदम जमीन पे लाके खड़ा कर दिया, ऐसा तो हमें नहीं कहना, हमें तो 36% वोट भी मिले, जो वोट थे वो भी मिले।
हम्म।
तो ऐसा नहीं कि आप कह सकते हैं कि हमें नहीं ए, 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 लोगों का प्यार, सम्मान और आशीर्वाद नहीं मिला, 37% वोट मिले हमें, जिससे पहले से ज़्यादा मिले। हकीकत यह है कि देखिए आज ये नीतीश कुमार जी जो बेड़ा उठाया वो अपने अपनी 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 दावेदारी पेश करने के लिए, आदमी को कोशिश करने के लिए, उनका कुछ नहीं जाता, इसलिए कोई घाटा नहीं बोलते, कोई गाना है कि मेरा कुछ नहीं घाटा, ऐसा करके वैसा ही है। अगर वो कोशिश करेंगे ऐसे भी मुख्यमंत्री से हट जाएंगे अगली बार।
हम्म।
और वहाँ हमारी सरकार आएगी अगली बार तो मुख्यमंत्री से पैदल हो जाएंगे, तो कोशिश ही कर लेते हैं, चलो भाई मुख्यमंत्री प्राइम प्रधानमंत्री की थोड़ी देर न्यूज़ में रहेंगे कि प्रधानमंत्री की कोशिश की, लेकिन वो भी जानते हैं, वो तो अच्छे से जानते हैं, पाटिल साहब या पाटिल साहब की पार्टी के लोग नहीं जानते होंगे, वो अच्छे से जानते हैं कि ये सिर्फ
ठीक है,
जवाब देना है प्राची जी।
आ रही हूं।
कोशिश है अपने आप को रेलेवेंट बनाने की, रेलेवेंट बनाने के लिए।
हम्म,
हकीकत उनको भी मालूम है।
ठीक है, नीतीश कुमार का आप जिक्र कर रहे हैं, मैं पाटिल जी आपके पास आऊं उससे पहले मैं अभिषेक जी पर इस, इसका रिएक्शन ले लूं।
दिल गालिब का है ना, दिल बहलाने को गालिब ख्याल अच्छा है, दिल नहीं, दिल बहलाने को गालिब ख्याल अच्छा है, चलो थोड़ा सैर सपाटा कर लेते हैं।
हाँ ठीक है, ठीक है, मैं हम्म।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।